उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद हाई स्कूल और इंटरमीडिएट का आज रिजल्ट आया, जिसमें महोबा के शुभ पचरा ने उत्तर प्रदेश में पहला स्थान लाया तो सीतापुर की बेटी प्रियांशी सोनी ने हाई स्कूल में पहला स्थान लाया। नमस्कार, मैं Vishnu Prabhakar, आप सबका Gaon Wale Reporter, और इस वक्त मौजूद हैं आरपीआईसी इंटरमीडिएट कॉलेज। और बड़े गर्व की बात है, महाराजगंज जनपद के बच्चे, सिसवा बाजार क्षेत्र में पढ़ाई करने वाले बच्चे अगर उत्तर प्रदेश के टॉप टेन लिस्ट की बात करूं तो उसमें शामिल है। हमारे साथ अभय नारायण है जो सातवें स्थान पे, पूरे उत्तर प्रदेश में सातवें स्थान पे, वहीं बिटिया शामिया परवीन जो नौवें स्थान पे हाई स्कूल से, और तान्या शाही भी नौवें स्थान पे। सबसे पहले तो इनको बधाई देंगे और बात करेंगे कि तैयारी कैसे हो रही थी, ताकि सामान्य परिवार से, कोई शिक्षक परिवार से है तो कोई किसान परिवार से है, और कहीं ना कहीं यह इस क्षेत्र के लिए एक गर्व की बात है। कहा जाता है कि जब आसपास के क्षेत्रों में कुछ बेहतर होगा तो उसको देखकर और बच्चे कुछ बेहतर जरूर करेंगे। तो अब सबसे पहले आपको बहुत बधाई।
Thank you sir, very बहुत अच्छा लग रहा है।
कैसा लग रहा है ये बताइए? आपने सोचा था?
हाँ, मैंने इतनी मेहनत की थी कि मुझे लगा था कि कहीं न कहीं मेरा भी अ, मेरिट लिस्ट में नाम ज़रूर आएगा।
अच्छा, लेकिन ये सोचा था कि सातवें नंबर पे आ जाएंगे, ये सोचा था कि नहीं?
नहीं, नहीं, इतना इतना नहीं सोचे थे।
ये नहीं सोचा। अच्छा, ये मेहनत का फल मिल गया।
हाँ, हाँ।
तो हमको बताइए, परिवार में पिताजी क्या करते हैं?
मेरे पिताजी अध्यापक हैं।
अध्यापक है। अच्छा, तो शिक्षक और शिक्षक पुत्र हैं तो कहीं ना कहीं शिक्षा का माहौल घर में शुरू से रहा है।
जी, बिल्कुल।
तमाम बच्चे जो हैं ताकि तैयारियां करते हैं, अक्सर उनको जो है निराश हाथ लग जाता है, तो कैसे तैयारी करते थे अभय आप?
मैं स्कूल के अलावा घर पे जाकर लगभग 4 से 5 घंटे पढ़ा करता था और अ, एग्ज़ाम टाइम में मैं रात के 1 या 2 बजे तक पढ़ता था।
अच्छा, रोज़ का रूटीन था।
हुँ। रोज़, रोज़।
अच्छा, अक्सर होता है तमाम बच्चे जो है जब उनका एग्ज़ाम आने वाला होता है तो हेडेक ले लेते हैं, टेंशन में आ जाते हैं, उनके चेहरे उतरने जाते हैं, तो उन बच्चों के लिए क्या कहेंगे आप?
जी। नहीं, ज़्यादा इतना भी प्रेशर ना लें कि हेडेक हो जाए या फिर इतना भी ना सोच लें कि पूरा परीक्षा ही बर्बाद चली जाए, ऐसी कुछ बात नहीं है। एग्ज़ाम ही तो है, वो डिसाइड थोड़ी ना करेगी। जैसे आप अपना पूरा बेस्ट करिए, ये नहीं कि एकदम अ, प्रेशर में हो जाएँ या फिर ये सब नहीं करना चाहिए बच्चों को। अपना पूरा फ़ोकस करें और एग्ज़ाम बढ़िया से देना चाहिए।
कंटिन्यू लगे रहें।
बिल्कुल।
शामिया परवीन को बधाई देते हैं। शामिया बहुत बधाई। और शामिया को देख के मुझे खास करके बड़ा गर्व हो रहा है क्योंकि शामिया जो है जिस समाज से आती हैं उस समाज के बच्चियों को ज़्यादातर ये होता है शिक्षा से दूर रखा जाता है, और उनके जहन में उनके परिवार के गार्जियन ये सोचते हैं बेटी है हाई स्कूल पढ़ा दो, इंटर पढ़ा दो, शादी हो जाएगी, अपने घर चली जाएगी। तो मुझे खास करके बड़ा प्राउड हो रहा है शामिया आपसे मिलके। सबसे पहले तो आपको बधाई।
Thank you sir.
कहाँ की रहने वाली हैं आप?
सर हम हसकोरी महुआ के रहने वाले हैं, लेकिन यहाँ पे हम बरमा कला में रहते हैं अपने नाना जी के साथ।
अच्छा। अच्छा, पिताजी क्या करते हैं?
नर्सरी स्कूल के प्रिंसिपल हैं।
अच्छा, प्रिंसिपल है। अच्छा, शिक्षक सेकंड। अच्छा, ये मास्टर साहब के लड़के हैं, ये प्रार्थनाचार्य जी की लड़की हैं। तो घर का माहौल कैसा रहा शिक्षा को लेकर?
सर बहुत अच्छा रहा है और हमेशा सब लोगों ने मोटिवेट किया और सपोर्ट किया। किसी ने पढ़ाई को लेके जैसे डीमोटिवेट नहीं किया है, सबने हमेशा ही सपोर्ट किया और मोटिवेशन के साथ।
अच्छा, बेटियों की बात आती है तो अ, हर कोई, ताकि समाज बातें तो बड़ी बड़ी करता है, लेकिन मुझे लगता है कि आज भी बेटियां बंदिश में जीती हैं। आज भी बेटियों के बहुत कम ऐसे लोग हैं जो शामिया परवीन जैसे गार्जियन होते हैं, जो खुली आज़ादी रखते हैं और वो बेटियां वाकई में जो है इतिहास रखती हैं। तो आपके घर में आपके साथ कभी ऐसा नहीं हुआ कि आप कुछ करना चाहती है, घर वाले बोले नहीं ये मत करो?
नहीं सर, ऐसा कभी नहीं हुआ है। हमेशा घर वालों ने सपोर्ट किया है और फ्रीडम भी दिया है, जो करना है करो, जितना पढ़ना है पढ़ाएंगे।
अच्छा, तो पूरे उत्तर प्रदेश में नौवां स्थान आपको मिला है, ये बताइए इसका श्रेय किसको देंगे?
सर इसका श्रेय फैमिली मेम्बर्स को देंगे और स्पेशली मेरे नाना को और टीचर्स को, और सबसे ज़्यादा फ्रेंड्स, कुछ फ्रेंड्स हैं जिनके साथ ग्रुप डिस्कशन करके भी बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता था।
अच्छा, जब आप रिजल्ट देखी तो घर का क्या माहौल था, क्या उम्मीद थी अपने आप से, क्या उम्मीद थी आपको?
सर उम्मीद तो थी क्योंकि मेहनत बहुत किए थे और घर वालों को भी बहुत उम्मीद थी हमसे, सब बहुत खुश हुए हैं।
तो टॉप टेन लिस्ट में शामिल हो गई बिटिया, कैसा लग रहा है?
यस सर बहुत अच्छा लग रहा है।
अब तान्या शाही की बारी है। तान्या शाही, बहुत बधाई आपको।
शुक्रिया शुक्रिया सर।
आ, कहाँ की रहने वाली हैं आप?
हम गोपाल नगर के रहने वाले हैं।
अच्छा, आप सिसवा की रहने वाली हैं।
जी।
तो आ, कैसा लग रहा है ये बताइए, परिवार वालों को कैसा लग रहा है, माता पिता को कैसा लग रहा है जब आपने रिजल्ट देखा तो?
हम तो खुश हैं लेकिन मेरे पेरेंट्स हमसे भी ज़्यादा खुश हैं और उन लोग को बहुत गर्व महसूस हो रहा है।
वाह,
घर में भी सब लोग बहुत खुश हैं कि हम लोग हमने उनका सिर ऊपर किया और घर की इज़्ज़त को भी बचाई। वो लोग बहुत खुश हैं और एक्सपेक्ट करते हैं हमसे कि हम और ज़्यादा आगे बढ़ें।
बिल्कुल।
उन लोग का आशीर्वाद है तो मैं ज़रूर आगे बढ़ूँगी।
अच्छा, पिताजी क्या करते हैं?
बिज़नेस है मैं बिज़नेसमैन है।
अच्छा, बिजनेसमैन है।
हम्म।
चलिए, अभी एक सवाल हम फिर अभय के पास आते हैं। अभय, ताकि एक विज़न एक स्टेप आपने तय कर लिया जीवन का, और कहीं ना कहीं आपके साथ वो तमाम बच्चे जो अपने जीवन में कुछ करना चाहते हैं उनकी भी उम्मीदें बढ़ जाती हैं, ताकि गांव में, घर में, शहर में कोई एक व्यक्ति अच्छा कर चाहे तो आसपास के मोहल्लों में भी लोग चाहते हैं, और जब कोई एक व्यक्ति आगे बढ़ता है तो उससे उसकी गांव की भी पहचान होती है, उसके शहर की भी पहचान हो सकती है, और ये कह सकते हैं इस विद्यालय की भी पहचान हो सकती है। तो आगे क्या विजन है अभय का?
मैं आगे चलकर एक एमबीबीएस डॉक्टर बनना चाहता हूँ।
निशाना तय है।
बिल्कुल।
अच्छा, तो अभी बताइए, पिताजी जब आपने रिजल्ट देखा तो सबसे पहले किसको बताया?
पिताजी को।
पिताजी को। कैसा लगा पिताजी को?
बहुत अच्छे और वो बहुत खुश हुए और बधाई भी दिए कि आज तुम्हारी मेहनत रंग ला दी।
मेहनत रंग लाई।
और सही बात है, ईमानदारी से की हुई जो मेहनत होती है वो रंग लाती है। शामिया, ये बताइए, क्या विजन है, शामिया क्या करना चाहती हैं?
सर डॉक्टर बनना चाहते हैं।
डॉक्टर बनना चाहिए। डॉक्टर, डॉक्टर, वाह। आप क्या बनना चाहती हैं?
मेरा ध्यान सिविल सर्विसेज की तरफ है।
सिविल सर्विस की तैयारी करना।
हम्म।
अच्छा, घर पे कैसा सपोर्ट मिलता है घर परिवार में? तक ये होता है कि आज तक इस हर परिवार की मैं बात नहीं करता हूँ, लेकिन अक्सर होता है बेटियों के लिए जो है उनके लिए गाइडलाइन दे दिया जाता है, तुमको इस दायरे में रहना।
हम्म, नहीं, मेरे घर की तरफ से तो ऐसा था कि मेरे को फुल सपोर्ट मिलता था और अगर हम पढ़ने बैठते भी तो मेरे को कोई काम नहीं डिस्टर्ब किया जाता, मेरे को काम नहीं दिया जाता था या फिर मेरे को किसी भी तरह से डिस्टर्ब नहीं किया जाता था। मेरे को फुल टाइम मिलता था और साथ ही साथ ये लोग टाइम टू टाइम, मेरे दीदी, मेरे पापा, मेरी मम्मी और भी सर लोग हैं, टाइम टू टाइम मोटिवेट करते रहते थे।
अच्छा, ये जो रिजल्ट आया इसके बाद जो है घर का क्या माहौल है और कितना आपके जीवन में जो है बदलाव हो गया है?
नहीं, घर पे तो सब लोग बहुत ज़्यादा खुश हैं। वो लोग एक्सपेक्ट किए थे मेरे से इतना, लेकिन स्टेट में रैंक आया तो उस वजह से और भी ज़्यादा खुश हैं और फिर वो लोग चाहते हैं कि हम और भी आगे बढ़ें। सब लोग खुश हैं।
शामिया परिवहन, मेरा आपसे एक सवाल है, ताकि आपके समाज की जो बेटियां हैं उनको ज़्यादातर शिक्षा से दूर रखा जाता है, शायद आप भी इस बात को जानती होंगी। उन बेटियों से क्या कहेंगी और उन गार्जियन से क्या कहेंगी जो बेटियां, तमाम बेटियां हैं जो शामिया की तरह नाम कर सकती हैं, तान्या की तरह नाम कर सकती हैं, और भी तमाम बेटियां हैं उदाहरण के तौर पे, लेकिन फ़िलहाल आप लोग मेरे सामने हैं तो आपका ही नाम आ रहा है, उन बेटियों के लिए क्या कहेंगे?
अगर वो सब मेहनत करें और घर वाले सपोर्ट करें तो वो लोग हम लोगों से भी आगे जा सकती हैं और बहुत कुछ कर सकती हैं। बेटों से ज़्यादा बेटियां इस समय कामयाबी को छू रही हैं, लेकिन घर वालों के बिना सपोर्ट के ऐसा पॉसिबल नहीं है। घर वालों को सपोर्ट करना चाहिए बेटियों को, और बेटियों और बेटों में कोई भेदभाव नहीं करनी चाहिए, क्योंकि बेटियां भी उतना ही सक्सेस कर रही हैं जितना बेटे कर रहे हैं, उनसे ज़्यादा ही कर रही हैं।
बस। बस पहचानने की ज़रूरत है बेटियों को। तो अब हमको आप ये बताएं कि तमाम युवा, तमाम बच्चे जो तैयारी करते हैं, पढ़ाई करते हैं, एक दो नंबर से रह जाते हैं, फिर डीमोटिवेट हो जाते हैं, मनोबल टूट जाता है, उनके लिए क्या कहेंगे?
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है कि एक दो नंबर से पीछे हो गए तो बहुत पीछे हो गए। आप और मेहनत करिए, आगे चल के अपने जीवन में और मेहनत करिए ताकि उन सबको पीछे छोड़कर आप सबसे आगे चले जाएं और दुनिया उस दिन आपको देखेगी।
बिल्कुल। तो आप तीनों लोगों को बहुत बधाई, अभय, शामिया और तान्या। ये वो दो बेटियां और ये अभय, कहीं ना कहीं महाराजगंज के साथ साथ पूरे उत्तर प्रदेश का नाम बढ़ा है और टॉप टेन लिस्ट में सिसवा बाजार कहा जाता है। महाराजगंज जिला का जब नाम आता है तो कहा जाता है ये बड़ा अति पिछड़ा क्षेत्र है, लेकिन मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि जब ऐसे बच्चे, ऐसी बच्चियां इतिहास रचे तो निश्चित ही लोग बड़े गर्व से कहेंगे कि हम महाराजगंज के हैं। और बता दूं, अभय नारायण जो है वो पूरे उत्तर प्रदेश में सातवां स्थान, बेटी शामिया परवीन नौवां स्थान और तान्या शाही भी नौवां स्थान। इनके गार्जियन से भी बात करेंगे, जानेंगे कि इस खुशी को जो है किस तरीके से इजहार कर रहे हैं। तान्या के माताजी हमारे साथ हैं। अ, सबसे पहले तो आपको बधाई देंगे। ये बताइए कि अ, बेटी के इस वर्क से, इस रिजल्ट से कितना खुश हैं?
बहुत खुश हैं।
और बेटी होने पे कितना गर्व है?
बहुत गर्व है।
ताकि आप एक माँ हैं और बेटी का दर्द सबसे ज़्यादा कोई समझता है तो माँ समझती है।
हाँ।
अब मुझे लगता है कि अगर बेटी आज़ाद होती है तो उसके जीवन में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका जो है माँ की होती है, और माँ एक अच्छी दोस्त भी होती है और माँ तो होती हैं। तो ये जो रिजल्ट आया कैसे देखती हैं और कितना खुश हैं आप?
हम बहुत खुश हैं।
घर के लोग का क्या रिएक्शन है?
हाँ सब खुश हैं, सब खुश हैं।
आपने उम्मीद किया था?
नहीं नहीं हमारी लड़की पढ़ने में बहुत अच्छी थी।
इतना उम्मीद नहीं किया था, लेकिन बेटी ने करके दिखाया।
हाँ करके दिखा।
देखिए तान्या की माताजी हमसे बात करते करते भावुक भी हो जा रही हैं, लेकिन ये जो भावुक होने का पल है, खुशी का पल है, और कहीं ना कहीं इस उपलब्धि को भावुक होकर इजहार कर रही हैं। और यह भी बात सही है कि जब बच्चे कुछ अच्छा करते हैं तो माँ बाप के खुशी के आंसू आने लगते हैं। कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं ये वही पल है। हमारे साथ अभय नारायण के पिताजी हैं, जो अभय उत्तर प्रदेश में सातवां स्थान लाए हैं। ये खुद एक शिक्षक हैं और शिक्षक जो है दुनिया को जीतना सिखाता है। शिक्षा कहा जाता है, शिक्षा एक ऐसी ताकत है जो अपने आप को जो है समाज को और खुद परिवार को भी मजबूत करता है। तो एक पिता के तौर पे सबसे पहले तो मैं आपको बहुत बधाई देता हूँ।
धन्यवाद सर आपको भी।
बेटे की इस कामयाबी पर क्या कहेंगे आप?
नहीं सर, बेटे की कामयाबी पे मैं बेहद खुश हूँ और मुझे इस बात का गर्व हो रहा है कि यह सिसवा बाज़ार जनपद महाराजगंज की का जो है आरपीआईसी स्कूल का नाम रोशन कर रहा है। साथ साथ गाजीपुर ज़िले में भी तमाम चर्चा का विषय बना हुआ है, चूँकि मेरा गृह जनपद गाजीपुर है तो वहाँ भी चर्चा का माहौल बना हुआ है और ख़ास करके मेरे परिवार में तो खुशी का माहौल है सर आज, और मैं बेहद खुश हूँ सर बच्चे की सफलता के लिए।
हम्म। जी जी। कैसा लग रहा है, क्या इतना उम्मीद किए थे आप?
नहीं सर, मैं शुरू से ही कहता रहा, मैं तो प्रिंसिपल सर से जब जब आते थे मिलने, पेरेंट्स मीटिंग वगैरह चाहे ऐसे व्यक्तिगत रूप से भी, तो ये बोलते थे मैं सर से कि मेरा बेटा ज़रूर स्टेट में स्थान ले आएगा।
हम्म।
सर मुझे पूरा जो है कॉन्फिडेंस था बच्चे के ऊपर, क्योंकि इस तरीके के माहौल में मैंने इसको रखा और यह निरंतर प्रयास करता रहता था, पाँच से छः घंटे पढ़ाई करता था।
हम्म।
अब मैं इसको जो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का उदाहरण दिया करता था, जिसे अंबेडकर जी कहते थे कि शिक्षा वह शेरनी का दूध है, जो पिएगा वही दहाड़ेगा, और उस पर ये खरा उतरा है।
जी जी जी। नहीं, बिल्कुल।
सर मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ अपने बच्चे को और हार्दिक दिल से बधाई देता हूँ सर।
बहुत धन्यवाद आपका। आरपीआईसी स्कूल के प्रधानाचार्य नीरज तिवारी जी हमारे साथ में हैं। कहीं ना कहीं एक शिक्षक के तौर पे एक बड़ी भूमिका, क्योंकि जो शिक्षक की संरचना होती है उसी हिसाब से वो बच्चे जो संस्थान शिक्षण संस्थान में पढ़ते हैं उनका भविष्य तय होता है और कहाँ तक जाएंगे और बातें भी कही जाती है। नीरज जी, इस उपलब्धि के लिए सबसे पहले बहुत बहुत बधाई।
बहुत बहुत धन्यवाद, हमें बहुत खुशी हो रहा है, एक बहुत अच्छा लग रहा है।
कैसा लग रहा है?
एक हम लोग, हम सभी के लिए बहुत बड़ा गौरव का पल है, गर्व का पल है। इस समय बहुत ही गर्व का पल है। इन विद्यार्थियों का प्रदेश में स्थान आया और कुछ दिन में इन तीनों विद्यार्थियों के नाम पे सड़क का भी निर्माण होगा।
अब इससे बड़ी खुशी हमारे लिए कुछ नहीं हो सकती। और एक साल एक सत्र में तीन तीन विद्यार्थी हमारे विद्यालय के प्रदेश में स्थान प्राप्त किए हैं। शायद अब इससे बड़ा कोई उपलब्धि कुछ हो ही नहीं सकता है। हम चाहेंगे ये बच्चे आगे भी इससे बड़ा मुकाम हासिल करें, आगे भी इससे बड़ा मिशन की तरफ आगे बढ़ें।
शामिया परवीन के नाना जी मेरे साथ हैं और नाना सब जब आता है तो कहीं ना कहीं वो परिवार की जो बेटी होती है वो लाडली होती है और नाना यानी बेटी की बेटी है, तो कितना प्यार मिला होगा नाना का, और इनके चेहरे से आप समझ सकते हैं कि किस तरह से खुशी को इजहार कर रहे हैं। सबसे पहले तो बहुत बधाई कि शामिया बेटी ने आज कहीं ना कहीं इतिहास रच दिया और उन तमाम बेटियों के लिए प्रेरणा बन गई।
हाँ।
कैसा लग रहा है आपको?
बहुत अच्छा लग रहा है।
एक मेरा सवाल आपसे और बनता है, शामिया जिस समाज से आती है उस समाज में ज़्यादातर देखा जाता है बच्चियों को शिक्षा से दूर रखा जाता है, उनको कैजुअल शिक्षा दिया जाता है, हाई स्कूल पढ़ लो, इंटर कर लो। लेकिन आज शामिया ने किया है, मुझे लग रहा है उन तमाम बेटियों के लिए प्रेरणा जरूर बन गई होगी। क्या कहेंगे?
नहीं, ये तो बात है। अब धीरे धीरे मुस्लिम समुदाय में भी एजुकेशन देने का चलन जो है बढ़ता जा रहा है।
हम्म, हम्म,
लोग शिक्षा के महत्व को समझते जा रहे हैं।
बिल्कुल।
इसलिए अब तारतम्यता बनती जा रही है।
हम्म,
लोग जो है शिक्षा की तरफ यानी उन्मुख हो रहे हैं।
और कहीं ना कहीं ये एक बड़ा बदलाव होगा।
जी, ये तो होना ही है।
हम्म, हम्म, बिल्कुल, क्योंकि जब शिक्षा स्तर पे कोई एक परिवार बढ़ेगा आगे तो सिर्फ वो एक परिवार आगे नहीं बढ़ता है, उसके साथ उस परिवार से जुड़े हुए हर व्यक्ति का नाम होता है, चाहे वो कोई भी हो।
जब शिक्षा आदमी को मिलेगा तो बदलाव तो होगा ही।
और कहीं ना कहीं शामिया परवीन, अभय नारायण, तान्या शाही, इन बेटियों ने वो कर दिखाया है कि आज जो है महाराजगंज जनपद के साथ साथ उत्तर प्रदेश टॉप टेन लिस्ट में शामिल होकर गार्जियन के लिए ये गर्व की बात है कि आज बेटियां समाज में वो कर रही हैं कि कभी जिन बेटियों के लिए कहा जाता था अपने घर की दहलीज पार करने के लिए उनको सौ बार सोचना पड़ता है कि ज़माना क्या कहेगा। मुझे लगता है कि बेटियों को मौका मिले तो निश्चित ही बेटियां इतिहास ज़रूर रचेंगी। और इस वीडियो में हमारे साथ बने रहने के लिए आप सबका धन्यवाद। Gaon Wale Reporter का आप सबको नमस्कार।